नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है।
दोस्तों, एक इंटरनेशनल न्यूज आ रही है जो भी बहुत ही बड़ी है भारत को देखते हुए। दरअसल न्यूज ये है कि भारत ने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो यूनाइटेड नेशन है, उसकी फंडिंग में बहुत भारी कटौती कर दी है। दोस्तों, खबर क्या, आइए पूरा विस्तार से समझते हैं कि ये पूरा मा-, मामला है क्या। दरअसल दोस्तों, होता क्या है कि भारत कुछ इंटरनेशनल बॉडीज़ को कुछ पैसे देता है जो हर साल उसको देने ही देने होते हैं। जैसे कि बिम्स्टेक एक ग्रुप है, उसके बाद सार्क है और UN है, ये जैसे ग्रुप्स हैं इंटरनेशनल लेवल की जो बॉडीज़ हैं, इसमें हर साल पैसे भारत कंट्रीब्यूट करता है, वो देता है। जैसे कि पिछले साल इनको जो कंट्रीब्यूशन टोटल दिया गया था आठ सौ छाछठ करोड़ रुपए दिए गए थे। रुपए बोल रहा हूँ, डॉलर नहीं बोल रहा हूँ, आठ सौ छाछठ करोड़ रुपए ये था पिछले साल का। इस साल जो हमारा बजट आया है इसमें जो इनकी इन बॉडीज़ के लिए फंड अलॉट किया गया है ये पाँच सौ अट्ठावन करोड़ रुपए अलॉट किया गया है। तो यहीं पे हमने करीब पैंतीस छत्तीस परसेंट की कटौती कर दी बजट में। इसमें बिम्स्टेक भी है, सार्क भी है, यूनाइटेड नेशन भी है। इसमें जो सबसे ज़्यादा कटौती हुई बजट में वो यूनाइटेड नेशन में हुई है कटौती। अब आपको बताऊं, यूनाइटेड नेशन को जो पिछले साल हमने अलॉट किया था तीन सौ बयासी करोड़ रुपए हमने अलॉट करे थे, और उसमें जो कटौती करी है इस साल एक सौ पिछहत्तर करोड़ रुपए हम देंगे उनको, मतलब चौवन परसेंट की हमने कटौती कर दी। एक सौ पिछहत्तर करोड़ देने हैं हमें जो हमने अपने बजट में प्रोविज़न किया है। अच्छा, अब क्वेश्चन आता है कि भारत ने ऐसा किया क्यों? दरअसल दोस्तों बात यह है कि यूनाइटेड नेशन का जन्म जो कि ही हुआ था ये 1945 में हुआ था, तब भारत आज़ाद भी नहीं हुआ था। उस वक्त जब यूनाइटेड नेशन बना था, और यूनाइटेड नेशन का बेसिकली काम क्या है कि ये एक, अ, सभी देशों पूरे विश्व में एक शांति को बना कर रखे, उसके लिए सारे काम करता रहे, सबकी सिक्योरिटी के बारे में सोचे, इसलिए बनाया गया था। तो जब ये बना था 1945 में, उस वक्त इसमें कुछ मेंबर्स आए, जिनमें कुछ पाँच मेंबर ऐसे थे जो परमानेंट मेंबर हैं, जो इसके हमेशा मेंबर हैं ही हैं, वो कोई उनमें इफ एंड बट नहीं है। बनी बात है कुछ जो परमानेंट मेंबर हैं उनके पास पावर भी ज़्यादा होगी और बाकी नॉन परमानेंट मेंबर हैं। तो ये परमानेंट मेंबर जो हैं ये यूएस है, यूके है, चाइना है, रसिया है, फ्रांस है। अब दोस्तों ये समझ लो कि भारत इसमें बराबर कोशिश कर रहा है कि किसी तरह से यूनाइटेड नेशन में रिफॉर्म्स आए, रिफॉर्म्स आएँगे ताकि वहाँ पे कुछ परमानेंट मेंबर्स की ज़्यादा संख्या रखी जाए, जो अभी पाँच है। क्योंकि अगर भारत की आबादी के हिसाब से देखें तो भारत दुनिया की सबसे ज़्यादा आबादी रखने वाला देश है। दूसरी चीज़, भारत अगर अर्थव्यवस्था के हिसाब से देखें तो वो पाँचवा नंबर आता है अर्थव्यवस्था में, तो उस हिसाब से भी भारत को एक रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल में, लेकिन ऐसा नहीं है। अच्छा, समस्या अब कहाँ पे आती है? समस्या ये है दोस्तों कि जो परमानेंट मेंबर है वो किसी भी डिसीजन पे वो अपना वीटो कर सकते हैं। वीटो एक पावर, अब वो सही है गलत है, बस अपना एक थोड़े से लॉजिक दे दिए और किसी भी चीज़ को रोक दिया। मतलब आप ये समझ लीजिए कि जो भारत जिन लोगों को आतंकवादी हैं उनको वो सामने वहाँ आतंकवादी घोषित करवाने के लिए भी भारत को परेशानी आ जाती है। चाइना उसमें वीटो कर देता है कि ठीक है ये पर्सन आतंकवादी नहीं है, वो उसके लिए दो चार तर्क दे देता है और वो चीज़ें रुक जाती हैं। तो ये गलत चीज़ें हो जाती। अच्छा, इसमें और बताएं, अब यूनाइटेड नेशन की पीस कीपिंग फोर्स भी होती है जिसमें सभी को अप, जो भी इसके मेंबर्स हैं वो कुछ सैनिक भेजते हैं। सोचिए भारत उसमें भी कंट्रीब्यूशन अच्छा खासा करता है। अब तक करीब दो लाख हम अपने सोल्जर्स वहाँ दे चुके हैं। दो लाख कितना बड़ा नंबर होता है, दे चुके हैं। अभी भी ये समझ लीजिए सबसे ज़्यादा जो सैनक सैनिक देता है वो नेपाल देता है, छः हज़ार दो सौ सैंतालीस सबसे ज़्यादा नेपाल। फिर उसके बाद बांग्लादेश का नंबर आ जाता है, छः हज़ार एक सौ कुछ देता है ये। तीसरा नंबर भारत का है जो हम सैनिक प्रोवाइड कराते हैं, छः हज़ार तिहत्तर सैनिक हम प्रोवाइड कराते हैं। और यहीं अगर हम उसकी बात करें चाइना की, तो चाइना करीब 2200 सोल्जर्स ओनली प्रोवाइड कराता है, जबकि अगर जनसंख्या में देखें तो लगभग लगभग भारत और चाइना की जनसंख्या बराबर है, जबकि ये परमानेंट मेंबर हैं। सोचिए इन, तो इनको तो ज़्यादा करना चाहिए, सैनिक भेजने चाहिए। वहीं अगर फ्रांस की बात करें, फ्रांस ओनली पाँच सौ सत्तासी सैनिक भेजता है पीस कीपिंग फोर्स में, जबकि फ्रांस भी परमानेंट मेंबर है। तो कहीं ना कहीं ये दोहरी मानसिकता है। भारत को इसमें ये लोग इग्नोर करते हैं। कहीं ना कहीं भारत का रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। अफ्रीका का कंट्री कोई भी नहीं है, अफ्रीका कितना बड़ा कॉन्टिनेंट है, कोई कंट्री अफ्रीका से भी आना चाहिए, कम से कम कुछ तो रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए वहाँ पे, लेकिन ऐसा नहीं है। लेकिन भारत डॉक्टर एस जयशंकर जो अपने विदेश मंत्री हैं, ये अभी ऑस्ट्रेलिया गए थे, वहाँ पे इन्होंने एक बात ये बोली थी कि मुझे पता है हमें हंड्रेड परसेंट परमानेंट मेंबरशिप मिल जाएगी यूनाइटेड नेशन की, but it will take some time. ये आसान नहीं है क्योंकि हमें मालूम है कुछ कंट्रीज ऐसी हैं जो हमें अभी ब्लॉक करेंगे। बनी बात है, वो चाइना की बात कर रहे थे लेकिन उन्होंने नाम नहीं लिया, तो उसके लिए तो अभी हमें इंतज़ार करना पड़ेगा। उन्होंने अगर बोला है तो ज़रूर कुछ ना कुछ सोचा होगा, कुछ तो माइंड में हो रहा होगा। दोस्तों अगर कुछ और इससे जैसे भी डेवलपमेंट आती जाएगी मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा, लेकिन ये जो अपडेट ये जो अपडेट था मैंने सोचा आपके लिए लाना बहुत ज़रूरी, मैं लेकर आ गया। Thank you.
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।